हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Archana. Welcome to my channel Foodship. गर्मियां आते ही सबसे ज़्यादा हम कौन सा फल खाते हैं? वो है आम, है कि नहीं? आम चाहे कच्चा हो या पका हुआ हो, दोनों तरीक़ों से हम ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। और आम ऐसी चीज़ है किसे नहीं पसंद होता, बच्चों से लेके बड़ों तक आम बहुत पसंद करते हैं। तो आज हम बनाएंगे कच्चे आम से आम पन्ना, जो कि हर घर में बनाया जाता है और सबका अपना अपना तरीका होता है इसे बनाने का। तो आज आप देखिए मैं किस तरीके से आम पन्ना बनाती हूँ। उम्मीद करती हूँ ये आम पन्ना की रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है दो कच्चा आम। ये थोड़ा बड़ा साइज का है लेकिन एकदम कच्चा आम है। इसे सबसे पहले तो पानी से अच्छी तरह साफ़ कर लें। उसके बाद एक बर्तन में डालकर एक से दो ग्लास पानी में इसे उबाल लेंगे। आम पन्ना बनाने के लिए कच्चे आम को उबालना होता है। आप चाहे तो एक सीटी लगाकर इसे कुकर में भी उबाल सकते हैं, लेकिन इस तरीके से आप भगोने में रखकर भी इसे उबाल सकते हैं। करीब 10 से 12 मिनट का समय लगेगा, उससे ज़्यादा समय नहीं लगता है। इसे हमें तब तक उबालना है जब तक कि ये अच्छी तरह बॉयल नहीं हो जाता है। अच्छी तरह उबल जाने के बाद इसे पानी से बाहर निकाल लें और इसे ठंडा हो जाने दें। ठंडा हो जाने के बाद इसका छिलका इस तरीके से अलग कर लेंगे। आम पन्ना जो होता है वो ठंडा पिया जाता है, इसलिए आम को उबालने के बाद एकदम उसे ठंडा हो जाने के लिए छोड़ दें। बस इसका जो पल्प है उसे हम निकाल लेंगे। तो इसके लिए मैंने ब्लेंडर ले लिया है और इसके पल्प को इसमें डाल देंगे। अब इसका जो छिलका है ना, इसमें भी बहुत सारा गूदा होता है, तो इसे भी हम निकाल लेंगे, इसे फेंकेंगे नहीं, इसका सारा गूदा निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं कितना मोटा लेयर निकल रहा है गूदे का। मैं इतना इसलिए दिखा रही हूँ, अगर कोई पहली बार भी बना रहा हो तो वो इस तरीके से बनाए, कहीं वो छिलके को फेंक ना दे। तो फेंकने से पहले एक बार चेक कर लें कि इसमें गूदा है, तो उसको अच्छी तरह साफ़ कर लें।
अब मैं इसमें डाल रही हूँ पुदीने की पत्ती। पुदीने की पत्ती जो होती है Aam Panna बनाने में बहुत ज़रूरी है। नहीं मिलता है तो कोई बात नहीं, लेकिन Aam Panna में पुदीना बहुत ज़रूरी होता है डालना। चीनी डाला है मैंने, ये आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा डाल सकते हैं, मैंने बहुत कम डाला है। और काला नमक डाल रही हूँ, ये भी आप अपने स्वाद के अनुसार डाल दें। एक छोटा चम्मच जीरा, भुना हुआ जीरा पाउडर डाला है मैंने। अब इसमें डाल रही हूँ मैं पानी। बस अब इसे अच्छी तरह ब्लेंड कर लेते हैं। गाँव में आपने देखा होगा जो Aam Panna बनाने का तरीका है, वो हाथ से ही आम का जो पल्प है उसे निकाल कर हाथ से ही मसल मसल के बनाते हैं। उसमें समय ज़्यादा लगता है, लेकिन वो उसी तरीके से बनाते हैं। और जब हम उसे पीते हैं तो आम के जो छोटे छोटे पीसेज आते हैं ना मुँह में, वो बहुत अच्छा लगता है। आप उस तरीके से भी बना सकते हैं, लेकिन अभी क्या है, हम लोगों के पास घर में ब्लेंडर होता है तो हम इसी में बना लेते हैं और फटाफट से बन जाता है। हाथ से क्या है, समय भी ज़्यादा लगता है और मेहनत भी लगता है। तो बस थोड़ा सा पानी मैंने ब्लेंडर में डाल के इसके ऊपर डाल दिया था ताकि इसका सारा पल्प हम यूज कर सकें। अभी ये थोड़ा ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है तो इसमें थोड़ा सा पानी और डाल देते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसे कितना पतला रखना चाहते हैं। बहुत पतला भी इसे पिया जा सकता है, क्योंकि जब हम इसमें बाद में बर्फ़ वगैरह डालते हैं तो ये और ज़्यादा पतला हो जाता है। बस ये Aam Panna सर्व करने के लिए तैयार है। तो थोड़ा सा आइस क्यूब्स मैंने ग्लास में डाल दिया है। अब बच्चों के ग्लास में मैं थोड़ा सा चीनी और डाल रही हूँ, क्योंकि मैं कम मीठा पसंद करती हूँ और बच्चे जो है ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं। और मैंने पहले ही Aam Panna बनाते समय चीनी बहुत कम डाला था, तो थोड़ा सा बच्चों के ग्लास में चीनी डाल देते हैं। आप जैसे मर्जी इसे सर्व करें, कम मीठा या ज़्यादा मीठा। बस ये हमारा Aam Panna बनकर तैयार हो चुका है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर और थोड़ा सा काला नमक इस तरीके से स्प्रिंकल कर दें। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा चिया सीड्स। चिया सीड्स जो होता है ना, इसमें फाइबर बहुत होता है और सेहत के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। पसंद करते हो तो डालें, नहीं तो आप इसे अवॉइड कर सकते हैं। ये मुझे पर्सनली बहुत पसंद है। मैं इसको नींबू पानी में या किसी भी ड्रिंक में डालकर पीती हूँ। सेहत के लिए ये बहुत अच्छी चीज़ है। अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं, बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं, तो चिया सीड्स जो होता है ना, इस चीज़ में बहुत हेल्प करता है। तो बस ये थोड़ा सा इसको क्या करना होता है, पंद्रह से बीस मिनट के लिए पानी में भिगो लेना होता है, उसके बाद इसे यूज करते हैं। इसे आप चिया सीड्स को खीर वगैरह में भी यूज कर सकते हैं। खाने में तो अच्छा लगता ही है और देखने में भी अच्छा लगता है। बस थोड़ा-थोड़ा मैंने इसके ऊपर पुदीने का पत्ती लगा दिया है, जो कि देखने में अच्छा लगेगा। बस ये हमारा Aam Panna बनकर तैयार हो चुका है, तो इसे एंजॉय करें और मेरी रेसिपी अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.